हलो दोस्तों आप देख रहे हैं आपका अपना साइंटेक वीजो लिए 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 भिंदी चैनल मैं हूँ संजे स्वागत करता हूं आप सभी का दोस्तों पिछले वीडियो में हम लोगों ने बात किया था cooling pad के बारे में और आज की इस वीडियो में लेकर के आया हुआ हूँ cooling table और आज की इस वीडियो हम लोगों बात करेंगे cooling table के बारे में actually cooling table का हमारे general life में बहुत ही जादे जरूरी है जब हम अपने घर पे काम करते हैं, bed वगरे पे बैट करके काम करते हैं या फिर जमीन पे बैट करके काम करते हैं, या फिर कहीं पर पार्क वगरे में बैट करके काम करते हैं, फिर छट पे बैट के काम करते हैं, तो उस वक्त जो है cooling table बहुत ही जादे जरूरी होता है, प्रापर तरीके से बैट करके आराम से काम करने के लिए, बिल्कुल comfortable हो करके क के लिए कूलिंग टेबल हमारी भी जादे मदद करता है इस इसी बीडिव के नंदर हम जोई ही जानेंगे की कौन सा कूलिंग टेबल किस किस डिजाइन के हैं क्या क्याइब प्राइस वागरा है इन सबी ke के दो फैनिस के अंदर लगे हुए हैं सबसे बड़ी बात ये है कि ये बिल्कुल fold हो जाता है जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं fold होने के बाद बिल्कुल बहुत ही छोटा हो जाता है और open होने के बाद ये बहुत ही बड़ा हो demerit वगेरा है उसके बारे में भी हम बात करेंगे और बाकी आप ये देख सकते हैं बिल्कुल ये खुल जाता है और आप ये इसको देख सकते हैं बिल्कुल खुलने के बाद इस तरीके से आप किसी भी अंगल में इसको set कर सकते हैं बहुत ही बहतरीन जो है ये वर्क करता है चुकि ये पुराना हो गया पिछले पांच सालों से मैं यूज कर रहा हूं इसको और इसके थोड़ी प्रब्लम्स क्या होती है कि जैसे जब आप इसको ओपन करते हैं यहां से इस तरीके से जब बड़ा मनाएंगे तो अगर बाईलेक चांस आपने खोल करके रखा हुआ है किसी प्लेन सर्फेस पे और उपर थोड़ा लोड ज्यादे अगर पड़ गया तो यहां से जो है ये ब्रेक हो जाता है तो इस इस इस्टेंट का भी एक ब्रेक हो चुका है एक ब इसलिए मैं आप देख सकते हैं मैं आप धागा बांद करके रखा हुआ हूँ तो एक्शली जब काफी पुराना हो जाएगा तब इस आप की प्रब्लम्स होती है तो चुकि 5-6 साल होगे मैं लगतार यूज कर रहा हूँ और काफी बिल्ड क्वाल्टी है ऐसा नहीं कि तु जैसे बैग में जिस बैग में आप लैपटॉप रखते हैं उसी के अंदर आप इसे भी रख सकते हैं और जहां भी ले करके जाना चाहते हैं वहां ले करके चले जाएंगे और कहीं पर भी आप रख करके आप वर्क कर सकते हैं तो इस तरीके से दोस्तों आप इसे यूज कर सकते हैं और आप इसे बिल्कुल जो है और आप इसे बाई कर सकते हैं अगर आपको पसंद आता है तो मैंने description में link दे रखा है आप direct लिंक पर खिलिक करके और भी इसके बहुत ही खुबसूरप और बहुत ही durable और बहुत ही जो है use and friendly ये cooling table आपके लिए हो सकता है और उसके बाद हम बात करते हैं यह जो यह बहुत ही खुबसूरत model है और इसको बनाया है पफी कमपनी ने और इसका price 1799 रुपया ने के 1800 रुपय में बहुत ही खुबसूरत यह wooden table है यह आप देख सकते है adjustable five angle position के अंदर जो है यह laptop रखने वाला जो आपका पार्ट है five angle में जो है यह adjust हो जाएगा और बिल्कुल natural wooden है यह और 7 mm के दो फाइर इसके अंदर लगे हुए हैं और mouse वगरे रखने के लिए छोटा मोटा समान वगरे रखने के लिए आपको draw भी मिल जाता है तो यह benefit है और बहुत ही प्यारा बहुत ही खूबसूरत लगता है और adjustable भी है जो आपे देख सकते हैं इसका इस्टेंड जो है और थोड़ा सा इसकी यह build quality भी है तो थोड़ा सा अगर थोड़ी सी heavy weight भी अगर पढ़ जाता है गलती से तो यह जो है टूपने बाला नहीं है और सबसे जो है बिल्कुल सेम फीचर है और इसको बनाया है वीजो कंपनी ने और इसका price 1699 है यानि कि 1700 रुपे का और यह भी जो है बिल्कुल वुडन है यह color काफी लोगों को पसंद आता है बाकि feature wise बिल्कुल सेम है तो आप इसे भी buy कर सकते हैं इसका price 1699 रुपे है अगर आपको यह color अच्छा लगता है तो आप इसे buy कर सकते हैं और अगर आपको यह color अच्छा लगता है और यह model अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसे buy कर सकते हैं फरक सिर्फ इसमें यह होगा कि जो यह वाली quality 1699 में यह अक्चुल इसका जो stand है यह adjustable नहीं है यह बिल्कुल fix ह लेकिन यह मजबूत ही इसके अंदर जादे होगी और इसका जो है यह stand भी आपका जो है थोड़ा सा adjustable हो सकता है थोड़ा उपर नीची आप इसको अपने recording कर सकते हैं लेकिन यहां पर जो stand है इसका वो जो है बिल्कुल fix है और उसके बादम बात करते हैं यह बहुत ही लेकिनर वगरे करना चाहते हैं तो आप इसको यूज कर सकते हैं बहुत ही बहतरीन और बहुत ही comfortable टेबल है यह और यह जो है aluminium material से बना हुआ है 60 mm के दो फाइनिस के अंदर लगे हुए हैं mouse वगरे रखने के लिए बिल्कुल adjustable है आप अपने हाथ के recording उसको adjust भी कर पाएंग तो इस तरीके से यह table है आपके लिए बहुत ही जादे useful हो सकता है अगर यह पसंद है आपको तो आप यह ले सकते हैं बिल्कुल adjust होता है इसकी height बिल्कुल adjustable है आप जैसे use करना चाहते हैं बिल्कुल आप bed पर तकिया लगा करके late सकते हैं और बिल्कुल इसको अपने past last ला चाहते हैं तो कर सकते हैं और इसके बात जो है हम बात करेंगे यह बिल्कुल नॉर्मल सा जिसको बनाया है नवराज कंपनी ने और इसका price है 1660 रुपे करीक पर इसके अंदर भी fan लगा हुआ है एक ही fan है 160 mm का और बिल्कुल जो उपर का जो डिस्क है वो बिल्कुल high quality French wood है तो एक यह बहुत ही high quality का है slim भी है लेकिन काफी मजबूत है तो यह जो है इतना जल्दी खराब नहीं होगा तूटेगा भी नहीं काफी build quality में है और जो इसका stand वो fold हो जाएगा लेकिन बाकि जो इसका उपर का desk के यह fold नहीं होगा और यानि कि यह जगा लेगा जो space लेग वो बिल्कुल बरकरार रहेगा तो यह आपको कहीं ले जाने में थोड़ी सी problem हो सकती है इस टाइप के cooling table को बाकि अगर घर में यूज करना है बेट पर यूज करना है या फिर नीचे जमीन पर या फिर छत पर यूज करना है तो यह आपके लिए काफी बहतर हो सकता है लेक इसके अंदर भी 160 mm का fine एक ही लगा हुआ है जहां पर laptop रखा हुआ है तो आप इसे भी यूज कर सकते हैं बिल्कुल नॉर्मनी बड़ा से बड़ा laptop आप जो है यानि कि 14-15 इंच या फिर 17 इंच का laptop आप इस पर रख सकते हैं आगे keyboard एक बड़ी सी keyboard आप रख सकते हैं और mouse वगरे के साथ और भी कोई चीजे रखना चाहते हैं जैसे चाय वगरा तो यह सब सारी चीजे आप रख सकते हैं और बिल्कुल इसली जो है आप इसको यूज कर सकते हैं तो इस तरीके से आप जो है आप इसको यूज कर पाएंगे और इसका भी जो डेस्क है वो बिल्कुल high quality wooden का ही बना हुआ है और इसका जो इस टेंट है वो भी बिल्कुल foldable है तो आप इसे भी use कर सकते हैं यह थोड़ा सा बड़ा है अगर बड़ा आपको चाहिए तो आप इसको use कर पाएंगे तो दोस्तों यह था cooling table जो एक से खमने दिखाया तो आपको जो भी पसंद हो जो भी आपके हिसाब से आपके budget के हिसाब से आपके काम के हिसाब से सही लग रहा हो तो आप इसे ले सकते हैं और बिल्कुल आराम से use कर सकते हैं आप bed पर बैठे हुए हैं या फिर छट पर बैठे हुए हैं आपके कमर बे पेन होने वाला नहीं है आप बिल्कुल अपने height के according set कर करने वाला भी है, फिक्स हाइट वाला भी है, तो यह सब कुछ बिल्कुल जो है, आपके एकोर्डिंग है, आपको कैसे requirement है, आपकी कैसे requirement है, आप अपने मन्द के पास ये वीडियो पहुचे और हो सकता है बहुत लोगों की कोईरीज रहती है ऐसी तो उस सभी लोगों की जरूत पूरी हो सके तो दोस्ते इस वीडियो वावी तक इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ तब तके लिए थेंक यू है वे नाइस टे बाबाए